तो कैसे हो आप लोग वेल्कम टू देस लेसन वेल्कम टू माई यूटूब चाइन तो इस वीडियो के अंदर हम क्या पढ़ने वाले रोलर मिल के बारे में पढ़ने वाले रोलर मिल जुसका कंस्ट्रक्शन उसकी वर्किंग यूजेस अडवनटेज डिस अडवनटेजस सब के बारे में इस वीडियो के अंदर हम पढ़ने वाले अगर आपने आप तक आमरे यूटू चाहें सब्सक्राइब करना फार्मा रिलेटेड जितने वीडियो होंगे वह आपको आवेलेवल कर दिये जाएंगे तो चलो लेक्षर को स्टार्ट कर देते रोलर मिल उसका प्रि application of stress the stress is applied by the rotator wheels rollers okay rollers यहां पर हम किस का यूज करेंगे material कट करने के लिए rollers का यूज करेंगे फ्रेंड्स रोलर से material के ऊपर हम roller आगर चलाएंगे material के ऊपर तो material compress हो जाएगा जो बड़ा material होता है उसके ऊपर आप रोलर गुमाएंगे सड़क बनाती होए आपने कभी देखा होगा उसके उपर से आगर हम रोलर चलाएंगे तो जो आपका material होता है material compress होना start हो जाएगा मतलब जितना बड़ा पार्टे हो लाता है चोटे पार्टिकल के आंदर convert होगा तो यह होगा उसका principle तो देख लेते उसका डाइग्राम मतलब उसका construction देख लेते चलो ऊपर जो है ऊपर देखो होपर प्रजेंट होता है मैंने आपको बताया material फीड करने के लिए इंट्रोड्यूस करने के लिए जो रोलर होते हैं ना फ्रेंट्स ओ रोलर जो रोलर फिक्स रोलर होते हैं तो यह हो गया उसका construction नेक्स डेख लेते हैं उसकी working देख लेते हैं उसकी वर्किंग देख लेते हैं इसके आदर material इंट्रोड्यूस करेंगे के बाद यहां पर देखो नीचे material आ रहा है material नीचे नीचे आते यहांपर 2 roller के बीच में आजाएगा 2 रोलर के बीच में आने के बात क्या होगा फ्रेंड्स मजा होगा यचाई नहीं क्या होगा अच्छे से देख लिज्ग यजई दो materialu रोलर के बीच में आने के बाद जो बड़ा मटेरियल होता है वो रोलर से नीचे तो नहीं आएगा तो रोलर में जाएगा रोलर के अंदर दो रोलर प्रजेंट होते हैं तो दो रोलर के बीच में जाके वो जो बड़ा पार्टिकल होता है तो स्मॉल पार्टिकल के अंदर कनो करनोट हो जाएगा और नीचे से हम उसको कर देंगे जो बड़ा पाटिकल होता है वह स्मॉल पाटिकल में करनोट होने के बाद इजी नोट से फ्रेंड्स ज्यादा यहां पर टेंशन लेनी की ज़रूरत नहीं जितना एक्जम के लिए रखता है उतना ही दिया गया यहां पर अच्छी से इसकी नोट्स बना लिजिए स्क्रिंशोट मार्केर रख लिजिए नेक्स्ट उसकी यूजेज देख लेते चलो रोलर मिल इस यूज़ड फॉर्ट करने के लिए यहां पर इस रोलर मिल का यूज़ किया जाता है बिपोर एक्ट्रक्शन ओफ फिक्सड ओईल्स और अलसो यूज़ टू क्रश दस शॉप्ट टिशू टू हेल्प इन दर पेनेट्रेशन ओप दर सॉल्वंट डिरिंग एक्स्ट्रक्शन ओफ प्रोसेस जो यहां पर रोलर मिल जो सीड्स होते है ना एक्स्ट्रक्शन करने से पहले एक्स्ट्रक्शन मंचलब ऑईल निकाल जालने से पहले इसको रोलर मिल के अंदर डाल दिया जाता है किसलिए जो बड़ा बड़ा सीड्स होता है उसको स्मॉल पार्टेकल में करने के लिए तो यह हो गए उसके युज़ेस आयो प्रेंट्स आप सभी की वीडियो पसंद आया होगा वीडियो के अंदर कोई स्टिंग टॉपिक के साथ थैंक्यू जैहिंद